हेलो स्टूडेंट्स, आज हम bsc 1st year का सेकंड पेपर पढ़ाने जा रहे हैं, जिसमें आज हम बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे, जो कि आपका बहुविकल्पी यानी ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, जो कि आपके एग्जाम में 100 क्वेश्चन आते हैं। उसी में आज हमने सेकंड पेपर का फर्स्ट जो लेसन है structure and bonding, कह सकते हैं संरचना एंड आबंधन, उसके हमने आज शुरुआत में कुछ क्वेश्चन लिए हुए हैं, जिसके बारे में आज हम आपको बताएंगे कि ये किस तरह सॉल्व होते हैं और इन इनका अध्ययन हम किस तरह कर, करेंगे। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर कि सिग्मा बंध का निर्माण होता है, कि जैसे कि हमने पता किया है कि जो सिग्मा बंध होता है वो प्रत्येक कक्षक में आपका या तो अक्षीय अतिव्यापन से बनेगा, सेकंड जो है रेखीय अतिव्यापन से बनता है, या फिर सिरे से सिरे के अतिव्यापन से, या फिर सभी से। तो जैसा कि हमें पता होगा तो हम तुरंत ही इस पर टिक मारकर आगे बढ़ेंगे। तो हमको पता होना चाहिए कि जो सिग्मा बंध का निर्माण होता है वो किस प्रकार होता है। तो 5 सेकंड देते हैं आपको और समझकर अपना टिक करें कि जो सिग्मा बंध होता है वो क्या होता है। अब हम इसमें बताते हैं कि सिग्मा बंध का जो निर्माण होता है वो अक्षीय अतिव्यापन से, रेखीय अतिव्यापन से और सिरे से सिरे के अतिव्यापन से होता है। कहने का मतलब ये है कि अक्षीय अतिव्यापन होगा तो भी यहाँ पर अक्षीय अतिव्यापन होगा तो भी यहाँ पर सिग्मा बंध का निर्माण होता है। और अक्षीय अतिव्यापन से भी यहाँ पर सिग्मा बंध का निर्माण होता है और रेखीय अतिव्यापन से भी सिग्मा बंध का निर्माण होता है। सिरे से सिरे के अतिव्यापन से भी सिग्मा बॉन्ड का निर्माण होता है। तो इस तरह हमारा जो ऑप्शन डी है वो सही होता है कि तीनों ऑप्शन इसके सही हैं। चलिए हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सिग्मा बंध का बनना होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो सिग्मा बंध किससे बन सकता है। यस ऑप्शन नंबर ए है एस एस अतिव्यापन से, ऑप्शन बी एस पी अतिव्यापन से, कि सी पी पी अतिव्यापन से, या फिर सभी। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो सिग्मा बंध बनता है वो किस किस से बन सकता है। तो सिग्मा बंध जो बनता है वो एस एस अतिव्यापन से भी बनता है और एस पी अतिव्यापन से भी बनेगा और पी पी अतिव्यापन से भी बनता है। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन होगा वो डी राइट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पर सिग्मा बंध जब बनता है वो एस एस ओवरलैपिंग से भी बनता है और एस पी ओवरलैपिंग से भी बनता है, पी पी ओवरलैपिंग से भी यहाँ पर बनता है। तो आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सिग्मा बंध होता है तो यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि जो सिग्मा बंध किस किस में बनेगा, एच टू में कि एन टू में कि बी एफ थ्री में कि सभी में। तो यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि सिग्मा बंध कब बनता है, जब किसी अणु में दो परमाणुओं के बीच में जब सिंगल बॉन्ड बनता है तो वहाँ पर सिग्मा बॉन्ड का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जो H है, H और H के बीच में भी जो सिंगल बॉन्ड बना तो वो सिग्मा बॉन्ड कहलाएगा। N और N के बीच में भी एक सिग्मा बॉन्ड बनता है तो इसमें भी एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा। और बी एफ थ्री में भी बी एफ थ्री में भी तीन सिग्मा बॉन्ड इस तरह बनेंगे। तो इस तरह जो हमारा ऑप्शन होगा वो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। तो इस तरह हम सिग्मा बॉन्ड को जो यहाँ पर बनता है तो उसको हम देखते हैं। आगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, एस पी के अतिव्यापन से सिग्मा बंध बनता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो एस पी के अतिव्यापन से सिग्मा बंध बनता है किसमें बनेगा, एस सी एल में कि एच टू में कि ओ टू में कि सभी में। तो यहाँ पर जो हमारा एक एस और एक पी के अतिव्यापन से सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तो यहाँ पर हमारा जो हाइड्रोजन है, यहाँ पर जो हाइड्रोजन है तो उसका वन एस वन होता है यहाँ पर, और क्लोरीन का सेवनटीन होता है। तो यहाँ पर one S two, two S two और two P six, two P six. यहाँ से दोबारा से देखते हैं कि क्लोरीन का जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी फाइव। तो इस तरह क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो ये होता है। तो यहाँ पर जो हमारा लास्ट संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं थ्री एस टू और थ्री पी फाइव, इसमें एक एस और एक पी का जो आपस में ओवरलैपिंग होगी, तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन एस से पी में जाएगा, तो यहाँ पर एस पी ओवरलैपिंग कहलाएगी, जहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए ही सही है, राइट आंसर है। और यहाँ पर जो एच टू है वहाँ पर कोई भी हमारा पी जो कक्षक होता है वो नहीं है, तो इसलिए हम हमें जो पता चला है वो राइट आंसर होगा option number A S C L में। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पाई बंध का निर्माण होता है।
तो पाई बंध का निर्माण हम जानते हैं कि जब दो ऑर्बिटलों जो कि हमारे पी पाई बंध जब भी बनता है वो पी कोश में ही या पी उपकोश में ही बनता है। तो ये जो हमारे ऑर्बिटल होते हैं उनमें ये पार्श्वीय अतिव्यापन से बनता है। कहने का मतलब ये है कि जो हमारे ऑर्बिटल होते हैं उनके दोनों सिरे एक दूसरे से मिले हुए होते हैं। तो कह सकते हैं कि पाई बंध का निर्माण पार्श्वीय अतिव्यापन से होता है और समांतर अतिव्यापन से भी होता है और साइड बाय साइड ओवरलैपिंग से भी होता है। तो यहाँ पर ये चारों ऑप्शन सही हैं, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पाई बंध किन कक्षकों के अतिव्यापन से बनता है? तो पाई बंध जो है हमारा यहाँ पर देखते हैं कि ऑप्शन ए है एस एस अतिव्यापन, ऑप्शन बी है एस पी अतिव्यापन, ऑप्शन सी है पी पी अतिव्यापन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारा पाई बंध किन कक्षकों के अतिव्यापन से बनता है। तो यहाँ पर पता करेंगे कि हमने जैसे कि अभी बताया था कि जो पाई बंध बनता है वो सदैव ही पी कक्षकों के सहयोग से बनता है। कहने का मतलब ये है जिन अणुओं में डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होगा वहाँ पर ही पाई बॉन्ड बनता है। तो यहाँ पर इस तरह हमारा ऑप्शन जो हो जाएगा वो ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि एस एस में सिग्मा बॉन्ड बनता है और एस पी से भी सिग्मा बॉन्ड का निर्माण होता है, जबकि पी पी और ऑर्बिटल जब ओवरलैपिंग करते हैं तो पाई बंध का भी निर्माण होता है। तो यहाँ पर मेरा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, बेंजीन में प्रत्येक कार्बन परमाणु निम्नलिखित में से किस संकरण अवस्था में है? तो बेंजीन जो होती है, बेंजीन का जो संरचना होती है वो इस तरह बेंजीन की जो संरचना ये होती है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रत्येक जो नुकीला सिरा है वो सभी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सभी कार्बन है ये। तो ये सभी कार्बन हैं और सभी कार्बन से कम से कम एक डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है, जिससे कि इसकी जो संकरण या हाइब्रिडाइज्ड होगा वो यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। तो उसको हम देखेंगे कि जो तीन वो ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर फोर, तो ऑप्शन नंबर ए है S P three, option B है एस पी टू और ऑप्शन सी है एस पी, ऑप्शन डी है डी एस पी। तो यहाँ पर हमें पता ये करना है, अगर निकालना आता होगा तो तुरंत ही हम बता सकते हैं कि बेंजीन जो रिंग होती है, बेंजीन जो रिंग होती है उसका प्रत्येक कार्बन एस पी टू संकरित होता है। तो इसलिए जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो एस पी टू हो जाएगा। आगे अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट है, मीथेन अणु के कार्बन परमाणु में संकरण होता है। तो जो मीथेन अणु होता है उसके कार्बन परमाणु में जो संकरण होगा, तो आइए हम इसकी पहले तो संरचना जानते हैं कि इसमें कार्बन जो मीथेन होता है वो सी एच फोर होता है और इसकी संरचना इस टाइप में बनेगी इस तरह। तो यहाँ पर जो इसकी कार्बन में जो संकरण होता है वो क्या होगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर sp जो होती है वो एसिटिलीन में होगा और sp2 होगा वो किसमें होगा आपका एथिलीन में, और sp3 जो है यहाँ पर मीथेन में, मीथेन का संकरण होता है। तो मीथेन की जो संरचना होती है वो चतुष्फलकीय होती है, इसलिए यहाँ पर एक एस और तीन पी कक्षकें मिलकर समान ऊर्जा की चार नई कक्षकों का निर्माण करते हैं, तो इसे हम एस पी थ्री संकरण कहते हैं। तो मीथेन अणु के कार्बन परमाणु में एस पी थ्री संकरण होता है। आगे क्वेश्चन नंबर नाइन, मीथेन अणु की ज्यामिति होती है। तो मीथेन अणु में जब संकरण एस पी थ्री होता है तो एक एस तीन पी कक्षकें आपस में मिलकर समान ऊर्जा की चार नई संकरित कक्षकों का निर्माण करते हैं। तो इसकी जो संरचना हो जाती है वो इस तरह संरचना इसकी बनेगी। इस तरह इसका संरचना बनती है। तो इसकी समचतुष्फलकीय संरचना होगी मीथेन की। तो ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। और आगे हम चलते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, एथेन अणु में सिग्मा बंधों की संख्या होती है। तो एथेन अणु, सबसे पहले एथेन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है वो क्या होता है, सी टू एच सिक्स। तो एथेन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला सी टू एच सिक्स होता है। अब हम इसकी संरचना बनाएंगे। तो एथेन अणु की जो संरचना होगी वो इस तरह बनाते हैं। प्रत्येक कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं और एक कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। तो जो हमारे कार्बन कार्बन हैं उनके बीच में भी एक सिग्मा बॉन्ड, कार्बन हाइड्रोजन के बीच में भी सिग्मा बॉन्ड, इस कार्बन और इस हाइड्रोजन के बीच में भी सिग्मा बॉन्ड और यहाँ पर भी सिग्मा बॉन्ड। इस तरह सभी कार्बन और हाइड्रोजन में भी सिग्मा बॉन्ड होता है। तो टोटल मिलाकर one two three four five six seven, तो इस तरह एथेन अणु में सिग्मा बंधों की जो संख्या होगी वो सेवन होती है। तो इस तरह हम एथेन, मीथेन या फिर propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane किसी में भी एथेन मतलब कि सिग्मा बंधों की संख्या का हम जान सकते हैं कि उसमें कितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं। या फिर हम किसी भी जो हमारे ये सभी एल्केन होते हैं और इनमें सदैव ही कार्बन कार्बन और कार्बन हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड ही बनता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह आगे अगर वीडियो चाहिए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि मैं आगे और वीडियो बनाऊं। Thank you for watching.